हाई गाईज मेरे नमें तनाब से देख रहा आपई के चैनल दितनशीर को दोस्तों फेस्बुक का एक नया अपडेट आया है और ये अपडेट हर एक फेस्बुक क्रियेटर के लिए बहुत बहुत बेनिफिशियल है तो क्या है अपडेट वो समझने के लिए आप लोगो को वीडियो पे अंट तक रुखना ही है तो दोस्तों मैंने यहाप पॉइंट भी नोट डाउन किया है जो अपडेट अभी हाली में फेस्बुक ने लॉंच किया है और टेस्टिंग फ्रेस पे अभी चल रहा है वो अपडेट है यॉर्ट टॉपिक हाँ दोस्तों यॉर्ट ट अपडेट है यह क्रियेटर को कैसे बेनिफिट देगा तो यही मैं एक्स्टेन करने के लिए आज इस टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूं तो आप लोग से वीडियो पे अच्छे से समझ के जाना दोस्तों यहाँ पे यॉर्ट टॉपिक लिखा हुआ ओप्शन आ रहा है पे निउस फिड इन दा सेंस फेस्बुक फीड जो फेस्बुक के एप अन करने पे ही आप लोगों को दिखने के लिए मिल रहा है यहाँ पे दोस्तों पिक यॉर्ट टॉपिक करके लिखा हुआ रहता है और नीचे एक दो तीन चार पाच ऐसे करके टॉपिक रहते हैं जिस तो यह टॉपिक जो आपको अभी हो सकता है दिखाई दे रहा है या फिर इन फीटर देखने के लिए मिलेंगा और कीण कीडा मिल रहा है तो यह जो टॉपिक है यह टॉपिक पी ली यूजर या फिर और बाटीछों के बेस के है वहां दोस्तों हम लोगले Facebook open करते हैं, हम feed को ऐसे ही swipe up करते हैं और जो भी चीज हमारा interest का होता है उसको like करते है, comment करते है share करते है, उस पे time spend करते है, देखते हैं और Facebook का जो algorithm है वो उसको भली भाती समझने की कोशिश करते हैं और हमारे interest के मुताबिक यहाँ पे topic हमें suggest करते है ताकि जो भी Facebook पे content है, उसको maximum exposure मिले और audience जो अपने interest के मुताबिक content को देखते हैं consume करते हैं, उन लोगों को आसानी से वो सारे topic पे content मिल जाए, तो इससे होगा क्या, अगर आप एक creator हो, आपका भी audience रहेगा, भले एक, दो, तीन, चार सो, हजार लाखों में हो, उस audience को अगर वो ही topic बाला option suggest होता है, और topic पे वो add कर लेता है, तो हो सकता है, आपका content उस topic के interest पे आने के बज़े से वो ही audience को सार्व हो, हो सकता है जो आपका audience नहीं है जो आपके Facebook को follow करके नहीं रखा है, मगर आप जिस topic पे video content बनाते हो, उस topic से interested वो बंदा है, और वो बंदे ने किसी दूसरे के content को consume कर रहा है Facebook पे, और topic बाला option उसको show किया, और उसने topic बाला option बटन को click करके रखा, तो हो सकता है उस topic के interest बटन को click करने के बज़े से आपका content भी उस audience के news feed पे चला जाए और ये possible होगा जब आप लोग as a creator इस topic बाला feature को अच्चे से समझ के implement करोगे अब दोस्तों आप लोग ये ज़रूर observe करना के topic होता क्या है particular topic, even YouTube पे भी आजकल mobile apps पे आप देखना जैसी आप कुछ mobile पे सर्च करके देखते हो आप पे तो ऊपर एक option आता है छोटा छोटा करके keyword के जैसा topic लिखा हुआ होता है वो ही topic होता है यानि कि topic मतलब keyword तो आप लोग आपके niche से जुरे अगर एक ही जैसा content बनाते हो और उन हर एक content को प्रोपार्णली टाइटेल डिस्क्रिप्शन टेग डाल के optimize करते हो तो वो topic keyword रहने के बज़े से यहाँ पे 99.99 chances होगा के लोगों के interest मताबिक जो भी topic को वो लोग add करते हैं उस topic list पे आपका content चला जाए जिससे आपको एक बहुती बड़ा exposure मिलेगा और आपका page होने बाला है viral तो दोस्तों यहाँ पे मैं यही कहूंगा जो भी बंदा topic को optimize करना चाहते हो वो लोग ज़रूर मेरा facebook page setting बाला जो episode मेंने काफी पहले बना के रखा था उसको ज़रूर देखना ताकि आपको facebook के content को SEO जो कैसे किया जाता है प्रोपारली keyword डाल के बो समझ में आ जाए और topic कौन सा कौन सा suggestion पे लोगों का आ रहा है या फिर आपका आ रहा है वो ज़रूर एक बड़ चेक करके देखना हो आपके keyword क्या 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 आता है वो ही keyword अपने content पे डाल के content को optimize करना ताकि इस feature का maximum benefit as a creator आप लोगों को मिले hope guys आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज़्यादा helpful और knowledgeable रहा है अगर वीडियो पसंद आया है दबा के लाइक कर देना कोई भी दोस्ट पर ने ने आया हो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ले ना क्योंकि इस चैनल पर फेस्बुक से जुरे हर आपडेट सबसे पहले मिलता है मिलता हो अगले वीडियो के साथ तब तक आप लोगो खुश रहो आबाद रहो और मन पकना नाम करें दोस्ट तो बाइ